चाट का नाम लेते ही हर किसी के मुंह में पानी आ जाता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ राज कचोरी चाट की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फटाफट रेसिपी शुरू करते हैं। राज कचोरी चाट बनाने के लिए सबसे पहले हमें डो तैयार करना है। तो एक बड़े बर्तन में मैंने एक कप मैदा लिया है, आधा कप मैंने बारीक वाला रवा लिया है। यहाँ पे आपको मोटा वाला रवा जो है वो यूज़ नहीं करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक लिया है स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ले लेंगे, बेकिंग सोडा एक चौथाई चम्मच ले लेंगे। उसके बाद हमें इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेना है। जैसे ही ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, हम यहाँ पे मोयन के लिए घी का यूज़ करेंगे। तो सारी चीज़ें मिल गई हैं। अब हम यहाँ पे दो चम्मच घी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे आपको तेल का यूज़ नहीं करना है, नहीं तो जो पूरी है वो खस्ती नहीं बनेगी, घी का ही यूज़ करें। तो अब हमें इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेना है। मिलाने के बाद हम मुट्ठी बांध कर देखेंगे कि ये अच्छी तरीके से बंध रहा है या नहीं। तो ये देखिए बंध रहा है। तो अब यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एकदम सख्त आटा गूँथ लेंगे। आटा जो है उसे हमें नरम नहीं करना है, बिल्कुल ही सख्त रहे, तभी हमारी जो राज कचोरी के वो पूरी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आप आटा गूँथ लें, एक साथ पानी नहीं डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें। तो ये देखिए हमारा जो आटा है वो लगभग मैंने यहाँ पे गूँथ लिया है। तो अभी हम इसे ढककर छोड़ देंगे दस मिनट के लिए, ताकि यह अच्छी तरीके से फूल जाए। तो अभी हम इसे ढक के रख देते हैं, दस मिनट के बाद मिलते हैं। दस मिनट हो चुका है तो हम अपने आटे को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आटा जो है वो काफ़ी ज़्यादा नरम हो चुका है। तो अब हम इसकी छोटी छोटी लोई तैयार कर लेंगे। तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। तो अब यहाँ पर हम थोड़ा सा आटा ले लेंगे और एक छोटी सी लोई तैयार कर लेंगे, बिल्कुल इसी तरीके से। तो ये देखिए मैंने इतना बड़ा लोई जो है वो तैयार किया है। अब हम इसे पूरी का शेप दे देंगे। तो पूरी जो है वो आप अपने मनपसंद आकार की पूरी बना सकते हैं। मैं इसे अभी कट करूँगी, तो मैं थोड़ा सा छोटा चाहिए मुझे, इसलिए मैं इसे ग्लास से कट करूँगी। तो पूरी जो है वो आप ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलें और ज़्यादा पतला भी नहीं बेलें। तो यहाँ पे ग्लास से मैंने निशान लगा लिया है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि पूरी मैंने कितनी पतली बेली है। बिल्कुल इतना ऐसा ही पूरी हमें चाहिए। एक पूरी तो हमने यहाँ पे बना ली है। इसी तरीके से बाकी बचे आटों की भी हम पूरी तैयार कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे ग्लास से भी नहीं कट कर सकते हैं, बस पूरी का साइज़ जो है वो ज़्यादा बड़ा नहीं करें। तो यहाँ पे दूसरी भी पूरी मैंने तैयार कर ली है। अब हम इसे छान लेंगे। ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पे ऑयल गर्म था तो मैंने फटाफट एक पूरी डाल दी है और इसको ऐसे करछी से हम चलाते रहेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे पूरी जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से फूल गई है, बिल्कुल गोलगप्पे के जैसे दिख रही है ना। तो बस अब हम इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा तेल डालेंगे, क्योंकि मैं इसे पलट रही हूँ तो ये पलट ही नहीं रहा है। तो अभी हम इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे और लो आंच पे इसे क्रिस्पी होने देंगे।
शुरू शुरू में हमें गैस की फ्लेम हाई रखनी है, उसके बाद हम लो कर देंगे, जिससे पूरी जो है वो क्रिस्पी हो जाएगी। तो यहाँ पे एक पूरी जो है वो तल के तैयार है। इसी तरह हम बाकी बचे हुए पूरियों को भी तल लेंगे। तो ये देखिए, ये भी अच्छी तरीके से फूली हुई है, इसे भी हम निकाल लेंगे। और अभी हम फिलिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पूरी ले ली है। पूरी जो है वो गर्म है, तो ध्यान से थोड़ा बीच में ऐसे, मतलब जैसे हम गोलगप्पे के लिए बीच में होल करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से होल कर लेंगे। अब हम इसमें कटे हुए उबले आलू डालेंगे। तो आलू मैंने पहले से ही उबाल के रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच आलू डाल दिया है। अभी हम इसे सेट कर देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे उबले हुए मूंग और उबले हुए चने लिए हैं, इसे भी मैंने पहले ही उबाल लिया था। तो एक एक चम्मच इसे भी फिल कर देंगे। आप चाहे तो आलू और चने से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को मैंने फिल कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा काला नमक डाला है, थोड़ा सा Chaat Masala डाल देंगे हम। उसके बाद मैंने यहाँ पे दही लिया है। दही में ऑलरेडी मैंने पिसा हुआ शक्कर मिला के ले लिया है, इसे भी हम इसे डाल देंगे एक डेढ़ चम्मच। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें जो तीखी वाली चटनी होती है ना, हरी वाली चटनी, वो डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने पुदीने की चटनी बनाई हुई है, इसे भी हम डाल देंगे। तो थोड़ा किनारों पे भी लगा देंगे, जिसे देखने में भी यह अच्छा लगे। तो यहाँ पे मैंने चटनी डाल दिया है। अब इसके बाद हम इमली की चटनी डालेंगे। तो इमली जो है वो मैंने थोड़ी गाढ़ी बना दी है, इसलिए थोड़ा गिरने में प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा भुजिया सेव लिया है, यह बारीक वाला सेव है। तो यहाँ पे मैंने भुजिया सेव जो है वो डाल दिया है। अब हम यहाँ पे अनारदाना डालेंगे। ये ऑप्शनल है, इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपको पसंद है तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर दें। उसके बाद हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे। थोड़ा सा ऊपर से लाल मिर्च पाउडर जो है वो ऐसे छिड़क देंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी यह तीखा खट्टा मीठा सब कुछ है। तो यहाँ पे राज कचौरी चाट जो है वो बिल्कुल रेडी है। तो फटाफट इसे अपने घर में बनाइए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि यह रेसिपी कैसी लगी। Thank you.